यूट्यूब पर पहली बार होने जा रही है 500 plus question and answer series की यह महासंग्राम क्लास, जो भी हमारे बीए बीएससी बीकॉम के थर्ड सेमेस्टर के छात्र हैं, जिनको अनिवार्य प्रश्न पत्र यानी co-curricular subject की परीक्षा देनी है, जिसका नाम है human value and environment studies, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं human value and environment studies और हिंदी में बोलते हैं मानव मूल्य और पर्यावरण अध्ययन। ठीक है, ये आपको परीक्षा इसकी देनी ही देनी होती है यदि आप बीए बीएससी बीकॉम के थर्ड सेमेस्टर के छात्र हैं। इसको co-curricular अनिवार्य प्रश्न पत्र बोलते हैं, ये आप सभी को मालूम है। और आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को 500 question and answer with PDF provide करने वाले हैं। शायद यूट्यूब पे आपको कोई ऐसा मिला होगा जो आपको 500 से अधिक क्वेश्चन आंसर की पीडीएफ देगा, वो आज हम पहली बार आपको देने वाले हैं। और ये बात आपको जरूर ध्यान में रखना है, क्योंकि जो आज की इस वीडियो हम आपको दिशा निर्देश, ठीक है, बताने वाले हैं, उनको अगर आप फॉलो करेंगे तो यदि आप कुछ भी मतलब कुछ ही पढ़ के जा रहे हैं तब भी आप लोग अपनी परीक्षा में पास होने तक के नंबर ला पाएंगे। यानी कुल मिला के इस वीडियो में हम आप लोगों को 500 प्लस क्वेश्चन आंसर की पीडीएफ देंगे और साथ साथ में आपको हम एक सीक्रेट ट्रिक बताएंगे कि कैसे आप लोग इस अनिवार्य प्रश्न पत्र human value and environment studies में कैसे पास हो सकते हैं। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा यदि आप वाकई में परीक्षा में पास होना चाह रहे हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, पूरी जानकारी यहाँ पर आपको प्रस्तुत है। डियर स्टूडेंट, ये रही 500 प्लस क्वेश्चन आंसर की पूरी की पूरी सीरीज और पीडीएफ, ये आप सभी को मिलने वाली है। लेकिन पहले जान लीजिए कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण इस वीडियो में आपकी परीक्षा में साबित होने वाले हैं और कौन-कौन सी वो सीक्रेट ट्रिक है जिनको अपना के आप परीक्षा में अच्छे काफी नंबर ला सकते हैं और आसानी से पास हो सकते हैं, अगर अभी तक आपने थोड़ी ही बहुत पढ़ाई की है तो। ठीक है, तो चलिए आते हैं मेन क्वेश्चन आंसर पे। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन है भैया आज की इस वीडियो का कि किसके अनुसार मानव को स्वच्छ पर्यावरण में जीवन व्यतीत करना चाहिए। ऑप्शन यहां पर आपको दिए गए हैं, इसमें जो सही उत्तर वो आपको बताना रहेगा। ठीक है, तो भाई न्यायपालिका, सरकार सभी चाहेंगे कि आप एक अच्छे पर्यावरण और स्वच्छ पर्यावरण में अपना जीवन व्यतीत करें, इसलिए इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा उपयुक्त में ये, ये वाला सा नंबर आ और बा दोनों। ठीक है, क्योंकि ये कह रहा है कि कोई नहीं, तो कोई नहीं, इनमें से सभी वाला होगा। ठीक है, इसलिए इसको इग्नोर करेंगे और आ और बा दोनों सिलेक्ट करेंगे, न्यायपालिका और सरकार भी चाहेगी। ठीक है, अगला प्रश्न कहेगा भैया कि वन संरक्षण अधिनियम के बारे में बताना है। ठीक है, तो वन संरक्षण अधिनियम किस चीज को रोकता है या फिर किस चीज को बढ़ावा देता है, यहां पर आपको बताना है। ठीक है, तो सिंपल सा इसका उत्तर लिखेंगे कि जो वन संरक्षण अधिनियम है वो वन भूमि पर गैर कानूनी कब्जा जो होते हैं उसको रोकता है। ठीक है, स्थानीय लोगों के भूमि पर अधिकार देकर वन संरक्षण को बढ़ावा देता है कि भैया आप लोग अधिक से अधिक जो है ना वो मतलब कि पेड़ पौधे लगाइए और साथ साथ में संरक्षण के लिए स्थानीय लोगों को विस्थापन को अंतिम विकल्प मानता है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा उपरोक्त में से सभी। इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि भैया कहाँ पर्यावरण संरक्षण की दिशा में न्यायपालिका द्वारा महत्वपूर्ण पहल की गई है, ठीक है, किस देश में? बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है और इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए भारत में। ध्यान रखेंगे, वीडियो को एक भी बीट मिस मत करिएगा, क्योंकि बहुत ही हार्ड वर्क करके, बहुत ही मेहनत करके इस वीडियो को हमने तैयार किया है ताकि आप परीक्षा में अच्छे नंबर से पास हों। यदि आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो मैं गारंटी जरूर लूंगा, ये नहीं कहूंगा कि मान लीजिए सौ नंबर का पेपर होता तो आप सौ लेकर आएंगे, ये सत्तर नंबर का पेपर होता है तो आप लोग सत्तर लेकर आएंगे, पचहत्तर नंबर का पेपर होता है तो आप पचहत्तर में पचहत्तर लेकर आएंगे, लेकिन इस बात की हम जरूर गारंटी दे रहे हैं कि आप परीक्षा में पास हो जाएंगे, इस बात की तो हम गारंटी ले रहे हैं, ठीक है। अगर आपने पहले पे तैयारी की है और अच्छे पे तैयारी की है और इस वीडियो को भी देख रहे हैं तो आप लोग अच्छे नंबर भी ला सकते हैं, आप लोग पचास नंबर भी ला सकते हैं, साठ नंबर भी ला सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो छात्र सिर्फ और सिर्फ ये वीडियो देख रहे हैं, पहली बार उन्होंने तैयारी नहीं की, तो वो कम से कम पास होने भर का नंबर तो ले ही आएंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन पढ़ लीजिए भैया, क्या लिखा है यहाँ पर, ये कि आई यू सी एन पर्यावरण तथा विकास से जुड़ी चुनौतियां जो होती हैं उनके व्यवहारिक मतलब किस रूप में प्रस्तुत करता है, ठीक है। आई यू सी एन एक ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे आप सभी। तो ये जो आई यू सी एन है, ठीक है, एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका पूरा नाम होता है, आई से होता है इंटरनेशनल, you से होता है यूनियन, ठीक है, फॉर, ठीक है, कन्वर्जेशन, ध्यान से सुनेंगे, कन्वर कंसर्वेशन ऑफ नेचर, ठीक है, कंसर्वेशन ऑफ नेचर। तो ये होता है एक बहुत इंटरनेशनल पर्यावरण को जो मैनेजमेंट करने का एक तरीके से काम करती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो भरा जाएगा याद रखेंगे वो भरा जाएगा समाधान करती है, ठीक है, मामले को समाधान करती है, ठीक है। अगला है कि जंगल में रहने वाले लोगों का विस्थापन केवल क्या है भैया, वन्य जीव भक्षण है या फिर वन्य जीव प्रतिस्थापना है या फिर वन्य जीव संरक्षण है, क्या यहाँ पर क्या भरा जाएगा? तो चलिए कमेंट सेक्शन में आप सभी बताइए। तो यहाँ पर भरा जाएगा ऑप्शन नंबर सात, वन्य जीव संरक्षण के उद्देश्य के लिए ही किया जा सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है किसके कारण ही जनहित मुकदमों का विकास होता है, ठीक है, या फिर मुकदमों का मतलब कि डेवलपमेंट होता है, ठीक है। तो आपको कई सारे ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसमें सही उत्तर हो जाएगा उपरोक्त में से सभी, इन सभी कारणों की वजह से होता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारत भारतीय न्यायपालिका ने कब पर्यावरण हितैषी दृष्टिकोण अपनाया है, किस सन में अपनाया है? बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन, का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर उन्नीस सौ अस्सी, याद रखेंगे उन्नीस सौ अस्सी में अपनाया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि हमारे जीवन को मिलाकर भोजन या फिर जल पर स्थित समस्त जीव जीवन का आधार है, यहाँ पर क्या भरा जाएगा? तो आप यहीं भरा, यहाँ पर जो भरा जाएगा वो भरा जाएगा हमारे जीवन को मिलाकर पृथ्वी पर स्थित समस्त जीवन का आधार, मतलब पृथ्वी पर उपस्थित जल, पानी, वायु सब हमारे जीवन का एक आधार है, ठीक है। अगला प्रश्न भैया कह रहा है कि राष्ट्रीय पर्यावरण नीति का नियम है कौन सा इन ऑप्शनों में से? तो राष्ट्रीय पर्यावरण के जो नियम है वो पहला भी है, दूसरा भी है, तीसरा भी है, तो इसलिए सही उत्तर हो जाएगा उपर्युक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी। ध्यान रखेंगे, काफी हेल्पफुल क्वेश्चन है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कि भैया यूनाइटेड स्टेट एवं कनाडा में अभी भी डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का आधिकारिक नाम क्या है, ठीक है। तो याद रखेंगे डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का जो पूरा नाम होता है वो होता है वर्ल्ड वाइड फंड। इस बात को ध्यान रखेंगे, वर्ल्ड वाइड फंड। ये क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आएगा ही आएगा। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ से जुड़ा, वर्ल्ड वाइड फंड से जुड़ा, गारंटी के साथ तीन से चार क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तैयार कर लेंगे आप सभी, ठीक है। अगला प्रश्न भैया कह रहा है कि किसके संपूर्ण विश्व में करीब पाँच मिलियन से अधिक समर्थक हैं, फॉलोवर हैं या फिर उनके नज़दीकी हैं, एक तरीके से बोल सकते हैं, ठीक है। तो संपूर्ण विश्व में करीब पाँच मिलियन का मतलब हो गया पचास लाख से अधिक, ठीक है, पचास लाख से अधिक लोग समर्थक हैं किस चीज़ के इन ऑप्शनों में से, ठीक है। तो याद रखेंगे वो समर्थक हैं डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के, यानी कि वर्ल्ड वाइड फंड के सबसे ज़्यादा समर्थक हैं पचास लाख लोग, ठीक है। अगला प्रश्न भैया कह रहा है कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का अधिकांश कार्य कितने बायोम के संरक्षण पर केंद्रित है। तो बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन परीक्षा में कई बार रिपीटेड है, तो ध्यान रखेंगे तीन बायोम संरक्षण में केंद्रित है, ध्यान रखेंगे, सही उत्तर आ नंबर हो जाएगा, ओके। अगला क्वेश्चन कह रहा भैया कि डब्ल्यू डब्ल्यू एफ किन मुद्दों पर ध्यान देता, मतलब जो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ है यानी कि वर्ल्ड वाइड फंड है, ठीक है, जो ये किस मुद्दों पर ध्यान देता। बहुत ही प्लस क्वेश्चन है आप सभी के लिए, क्योंकि प्रदूषण, देखिए ये जिन मुद्दों पर ध्यान देता, पहला प्रदूषण, दूसरा है विलुप्त, ठीक है, विलुप्त प्राय प्रजातियों पर, जलवायु परिवर्तन पर, इन सभी ध्यान, इन सभी मुद्दों पर ध्यान देता, पर्यावरण पर, जलवायु पे, ठीक है, जो प्राणी, जो विलुप्त प्राणियाँ हो जा रही हैं, ठीक, प्रजातियाँ जो विलुप्त होती जा रही हैं, उन पर ध्यान देता डब्ल्यू डब्ल्यू एफ, याद रखेंगे। और जो ये डब्ल्यू डब्ल्यू एफ है इसका गठन कब हुआ था, बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, ग्यारह सितंबर उन्नीस सौ इकसठ को इसका गठन किया गया था। बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया दबाव समूह और पर्यावरणीय कार्यकर्ता डॉट डॉट को पर्यावरणीय आवश्यकताओं के अनुपालन की जांच के लिए मजबूर करते हैं, कौन करते हैं, यहाँ पर क्या फिल करा जाएगा, तो यहाँ पर फिल कराया जाएगा कंपनियों को पर्यावरणीय आवश्यकताओं के अनुपालन की जांच करने के लिए मजबूर करते हैं, सही उत्तर हो जाएगा आ नंबर, कंपनी भरा जाएगा। अगला प्रश्न है कि कौन आमतौर पर अंतर्राष्ट्रीय सहमत से अधिक कड़े पर्यावरणीय नियमों और मानकों को अपनाती है, तो ये भी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, इसका सही उत्तर हो जाएगा कौन सा, ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा सही, बताइए कमेंट सेक्शन में आप सभी। तो सही उत्तर इसका आप लोग बताइए कमेंट सेक्शन में कौन कौन छात्र बता रहे हैं, ठीक है। सही उत्तर हो जाएगा सरकारें, गवर्नमेंट्स जो होती हैं, ठीक है। अगला प्रश्न भैया है कि कौन कंपनियों के नियमों का पालन करने को मजबूर करते हैं तथा दंड के भय से डराते भी हैं, ठीक है। तो याद रखेंगे बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन ये भी है, तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पर्यावरणीय ऑडिट, ठीक है, ये है सही उत्तर। अगला है कि एक व्यापक पर्यावरण लेखा परीक्षा किन क्षेत्रों को उजागर कर सकता है, तो अट्ठारह नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, समस्याएं जो होती हैं, ठीक है। अगला कि कंपनी किन बातों का अनुपालन करने को बाध्य है, ठीक है, तो जिन अनुपालन को करने के लिए बाध्य है वो है उपयुक्त में से सभी, क्योंकि पर्यावरणीय कानून भी, पर्यावरणीय नियम भी, पर्यावरणीय, ठीक है, विनिमय भी। सही उत्तर हो जाएगा उपरोक्त में से सभी द नंबर, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि जागरूकता बढ़ाना और पर्यावरण नीतियों के प्रति कंपनी को आंतरिक प्रतिबद्धता को कौन करवा सकता है? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, पर्यावरणीय ऑडिट करा सकते हैं, ठीक है। पर्यावरणीय ऑडिट कितने प्रकार के होते हैं? बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। तो पर्यावरणीय जो ऑडिट है वो होते हैं तीन प्रकार के, याद रखेंगे, बा नंबर सही उत्तर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि सुधार के प्रयासों को किसके द्वारा सकारात्मक कदम के रूप में देखा जा जाना चाहिए, ठीक है। तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, सही उत्तर इसका हो जाएगा बाईस नंबर जो आपको प्रश्न दिख रहा है। चलिए कमेंट में बताइए अगर आपको उत्तर मालूम है तो सही सही उत्तर हो जाएगा बा नंबर जनता, ठीक है, पब्लिक जो होती है। अगला कि ऑडिट डॉट डॉट अधिक टिकाऊ बनाने में मदद करता, मतलब कौन ऑडिट को अधिक टिकाऊ बनाने में मदद करता है? तो वो हो जाएगा व्यवसाय जो होते हैं वो अधिक टिकाऊ बनाने में हेल्प मदद करते हैं, ठीक है। अगला है कि कौन उपभोक्ताओं के साथ नए विपणन, ठीक है, विपणन के अवसर भी पैदा करता है, ठीक है। इन ऑप्शनों में से सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, यानी कि ऑडिट, याद रखेंगे, पॉपुलर क्वेश्चन है। कंपनी के पर्यावरणीय प्रदर्शन और पर्यावरणीय जिम्मेदार प्रथाओं का मूल्यांकन कौन करता है, ठीक है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, पर्यावरण अनुपालन ऑडिट करता है, ठीक है। अगला कि कौन यह सत्यापित करता है कि कंपनी सभी नियमों, उद्देश्यों तथा नीतियों का पालन कर रही है या फिर नहीं, तो ये जो मैनेजमेंट का या फिर सत्यापित करने का जो काम है वो है पर्यावरणीय प्रबंधन ऑडिट का। सही उत्तर बा नंबर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि उपभोक्ताओं को कंपनी के प्रति वफादार रहने के लिए क्या प्रोत्साहित कर सकता है, कौन प्रोत्साहित कर सकता है? तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा, ठीक है। कंपनी की वफादारी, ब्रांड, ठीक है, इक्विटी को मजबूत करना, विपणन, ठीक है, पर रणनीतियों का विकास करना, ये सभी हैं, इन सभी जो हैं वो कंपनी के, ठीक है, प्रोत्साहित करती हैं कंपनी के प्रति वफादार रहने के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न है कि समस्या पैदा होने से पहले किस प्रबंधन की जांच की जानी चाहिए? तो सबसे पहले आपको जांच करनी चाहिए, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन, सही उत्तर हो जाएगा इसका बा नंबर, ठीक है, पर्यावरण की जांच करनी चाहिए, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि किनके साथ दीर्घकालिक अच्छे संबंध चलाने के लिए कंपनी को पारदर्शिता की जानी चाहिए, ठीक है, पारदर्शिता की जानी चाहिए। तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा, ऑप्शन नंबर द उपयुक्त में से सभी भाई ग्राहक को भी आपको ध्यान देना है, सरकार को भी, और जो निवेशक इन्वेस्टमेंट, ठीक है, इन्वेस्टर है उन पर ध्यान देना है, यानी कि निवेशकों पर, इन सभी पर आपको फोकस करना पड़ेगा। अगला प्रश्न है कि परिणामों को प्रकाशित करके सकारात्मक प्रचार को प्रोत्साहित किया जा सकता है किसके माध्यम से? तो वो किया जा सकता है लेखा परीक्षा के माध्यम से। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है भी ये। अगला प्रश्न कह रहा है कि भैया ऑडिट कंपनी यह बताती है कि नियमों के पालन के लिए एक मतलब कि परिवर्तन की आवश्यकता होती है, संसाधन की आवश्यकता होती है, फिर संतुलन की आवश्यकता होती है, किस चीज़ की आवश्यकता होती है? तो सही उत्तर हो जाएगा आ, उसमें होती है परिवर्तन, यानी कि चेंजिंग की आवश्यकता होती है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया व्यापक अर्थों में पर्यावरण लेखा परीक्षा का उद्देश्य, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, परीक्षा में फंसने के पूरे चांस हैं, तो इसको जरूर तैयार कर लेंगे। पर्यावरण रक्षा में मदद करना, ठीक है। अगला कि कंपनी के परिप्रेक्ष्य में ऑडिट का उद्देश्य क्या होता है, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन, कॉमन क्वेश्चन है, ठीक है। सही उत्तर उसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, क्योंकि आ और बा दोनों सही होंगे तो इसलिए सा हो जाएगा, अ बा और दोनों, ये दोनों उद्देश्य होते हैं, ठीक है, पहला और दूसरा। अगला है कि कंपनी मूल्यांकन के रूप में या फिर ऑडिट के रूप में, या फिर यहाँ पर क्या भरा जाएगा वो आपको बताना, ठीक है। तो यहाँ पर भरा जाएगा भैया उपकरण, ठीक है। कंपनियां एक उपकरण के रूप में मान्यता और औपचारिक मान्यता का प्रयोग करती हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारतीय वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब बना? बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन आप सभी के लिए। चलिए कमेंट सेक्शन में आप सभी बताइए। तो ये जो अधिनियम बना है, ठीक है, वो बना है 1972 में। कब बना? 1972 में, याद रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि जैविक विविधता का अधिनियम बना, कब बना है भैया? तो ये बना है 2002 में, ठीक है, याद रखेंगे। अगला है कि संयुक्त राष्ट्र और विश्व, संयुक्त राष्ट्र और विश्व किसको मापने तथा उसके प्रबंधन में एक नए ढांचे के इस्तेमाल को प्रोत्साहित करता है, किस चीज़ को? तो यहाँ पर आपको सही उत्तर लिखना है प्राकृतिक पूंजी को, ठीक है। अगला है कि पर्यावरणीय प्रभाव आकलन में किस तरह के प्रभाव को, को ध्यान में रखा जा सकता है, ठीक है। तो इसको, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, उपरोक्त में से सभी सांस्कृतिक, सामाजिक और आर्थिक, इन सभी चीज़ों को आपको ध्यान में रखा जाता है इन सभी को, ठीक है। अगला प्रश्न भैया है कि यूएसए यानी कि अमेरिका में पहला, ठीक है, अपना पहला राष्ट्रीय पर्यावरण नीति अधिनियम कब लागू किया गया या फिर कब लाया था, ठीक है। तो 40 नंबर प्रश्न जो मतलब दिख रहा है इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर उन्नीस सौ उनहत्तर, यानी कि ठीक है, सा नंबर सही उत्तर होगा, ओके। अगला प्रश्न कह रहा है कि हाल की सफलताओं ने कौन सी धारणाओं को जन्म दिया है, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, एकीकृत प्रबंधन। काफ़ी हेल्पफुल टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। प्रश्न है कि आज के कारोबारों के लिए का, ठीक है, कारोबारों के लिए पालन करना आवश्यक है पर्यावरणीय किस चीज़ को, कानूनों का, विनिमयों का, फिर नियमों का। तो सिंपल सा उत्तर हो जाएगा भैया इन सभी का पालन करना पड़ेगा, सही उत्तर यही होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि कौन सी परीक्षा एक कंपनी की पर्यावरणीय जिम्मेदारी का आकलन करने के लिए एक व्यवस्थित परीक्षा है, ठीक है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, वो है पर्यावरण लेखा परीक्षा, याद रखेंगे, पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है। इसी तरह यहाँ पर और भी आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो कि मेन क्वेश्चन है, उस पर हम आपको लेकर आते हैं। चलिए हम आपको मेन क्वेश्चन के ऊपर और लेकर आते हैं जो कुछ और भी महत्वपूर्ण आप सभी के एग्जाम में शामिल हो सक, साबित हो सकते हैं। तो ध्यान से इसको आप लोग सुनेंगे और काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन यहाँ पर आप लोगों के समस्त प्रस्तुत है, लेकिन कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट और भी प्रस्तुत करें आप सभी के समस्त क्वेश्चन। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि प्राकृतिक आपदाओं का कारण कौन है इन ऑप्शनों में से। तो सिंपल सा उत्तर लिखेंगे भैया, प्राकृतिक आपदाओं का कारण जो है वो भैया, ठीक है, प्राकृतिक आपदाओं का कारण बताइए। कमेंट सेक्शन में आप सभी इसका उत्तर बताइए। चलिए कमेंट सेक्शन में आप सभी बताइए इसका उत्तर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि किस कारण मानव ने प्रकृति के साथ खिलवाड़ किया है, ठीक है। तो सही उत्तर इसका हो जाएगा बा नंबर, ठीक है। उन्होंने सार्वजनिक लाभ के लिए, मतलब सभी चीज़ मानव के प्राकृतिक के लिए, मतलब सभी चीज़ से उन्होंने कुल मिला के खिलवाड़ किया है, ठीक है। मतलब कि अपना लाभ होना चाहिए और किसी से कुछ मतलब नहीं है उसको, ठीक है, ये किया है इसने, इसलिए सार्वजनिक लाभ, सभी के लाभ के लिए। पहले लोग अच्छे स्वास्थ्य के लिए किन चीज़ों को महत्व देते थे? तो सही उत्तर हो जाएगा इसका सूर्य स्नान के लिए, सूर्य नमस्कार के लिए, इन सभी चीज़ों को सबसे अच्छा मानते थे और अपने हेल्थ के लिए सबसे बेटर मानते थे, ठीक है। सही उत्तर इसलिए हो जाएगा सा और ठीक है, सा नंबर अ बार दोनों होगा, ठीक है, कि बेमौसम बारिश या बारिश ना होना सूर्य से लाभ की वजह नुकसान किसका परिणाम है? तो सही उत्तर हो जाएगा द, प्रकृति के शोषण का भी है, स्वार्थी महत्वाकांक्षाओं कांक्षाओं का भी है, संसाधनों को नष्ट करने का है, ठीक है, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया आज मानव, आज कौन मानव ने सर्वनाश का कारण बन, मतलब कि आज कौन मानव के सर्वनाश का कारण बन रहा है? तो सही उत्तर हो जाएगा विकास, ठीक है। मतलब लोग इतना विकास के उसमें लगे हैं कि हर चीज़ में मतलब कि शॉर्टकट चीज़ें आ रही हैं और बहुत ही आसानी से हो रही हैं, तो वो कहीं ना कहीं, ठीक है, हर इंसान के लिए सर्वनाश का एक रास्ता खुल रहा है, ठीक है। शॉर्टकट हो रही हैं, आसान हो रहा है, लेकिन वो आपके लिए पूरी तरह विनाशकारी साबित हो रही हैं, ठीक है, इसलिए सही उत्तर वही हो जाएगा, ठीक है, जो मैंने आपको बताया, ठीक है, विकास सा नंबर। अगला कि पर्यावरण तथा वन मंत्रालय ने कब राष्ट्रीय पर्यावरण नीति ड्राफ्ट जारी किया है, किस सन में? तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, इसका जो सही उत्तर हो जाएगा बताइए कमेंट सेक्शन में, सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा नंबर, ठीक है, दिसंबर 2004 को उसने जारी किया है, ठीक है। इसी तरह आपको, ठीक है, इसी तरह आपको 500 क्वेश्चन के करीब इस वीडियो में क्वेश्चन एंड आंसर दोनों प्रोवाइड हैं। देख लीजिए यहाँ पर क्वेश्चन है और उसके सामने यहाँ पर उत्तर है। बाकी ऊपर कुछ क्वेश्चन के उत्तर नहीं थे लेकिन उनका मैंने उत्तर आपको बता दिया। बाकी आप जितने भी आगे प्रश्न दिखेंगे, जितने भी दिखेंगे, उन सभी के सामने उसका उत्तर लिखा होगा, इस बात को ध्यान रखेंगे। इसी तरह आप लोगों के समस्त करीब करीब 500 क्वेश्चन एंड आंसर हैं जो कि मैं आप लोगों के लिए तैयार किया हूं और आप सभी के एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। मैं ये गारंटी नहीं लूंगा कि यही सारे प्रश्न आपकी परीक्षा में आएंगे, लेकिन इसी में से लगभग लगभग प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जाने की उम्मीद है, एक्सपेक्टेशन है। फिलहाल आप लोग इन प्रश्नों का उत्तर अच्छे से तैयार कर लेंगे। क्वेश्चन आंसर दोनों है, कहीं पर भी मोबाइल आपके साथ रहता है, उठते बैठते सोते कहीं जाते आपके पास मोबाइल में पीडीएफ रहेगी, उसी में ये क्वेश्चन एंड आंसर रहेंगे, तो आप जहां पर भी जाएं वहां पर पढ़ते रहें, देखते रहें, समझते हैं, ठीक है। बाकी मैं आपको बता दूं, ये जो पूरी पूरी पीडीएफ है 500 क्वेश्चन एंड आंसर की, इसको हम उन्हीं छात्रों को देने वाले हैं जो छात्र हमें व्हाट्सएप पे अभी मैसेज करेंगे, ठीक है। और व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहीं पर जो छात्र हमें मैसेज करेंगे कि सर 500 प्लस क्वेश्चन आंसर वाली पीडीएफ दीजिए, उन्हीं छात्रों की ये पीडीएफ पूरी की पूरी मिलेगी, ठीक है। और उसमें सारे के सारे क्वेश्चन आंसर ये पूरी की पूरी पीडीएफ रहेगी और जितना भी इतना भी हो सकता है मैंने आप सभी के लिए किया है। और बाकी मान लीजिए कि आपकी परीक्षा में इसमें से कुछ क्वेश्चन आए कुछ ना आए, तो वहां पर आप कैसे उत्तर देंगे, वो शॉर्टकट तरीका, वो सीक्रेट तरीका मैं आपको बताने जा रहा हूं, ध्यान से सुनेंगे, ठीक है। जैसे कि ये प्रश्न दिया गया है कि एनजीटी की स्थापना का मुख्य उद्देश्य क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको नहीं समझ में आ रहा कि कौन सा उत्तर सही होगा, तो सिंपल से आपको कुछ भी नहीं करना है, लास्ट वाला ऑप्शन जो दिखेगा उपयुक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी, यही आपको सिलेक्ट करना है। इस बात को ध्यान रख लीजिए, जिस भी प्रश्न का आपको उत्तर नहीं मालूम है उस प्रश्न का जो उत्तर है वो आप लास्ट वाला उपयुक्त में से सभी या फिर इनमें से सभी, या इनमें से कोई नहीं, यही वाला लास्ट वाला ऑप्शन आने यानी कि दा या फिर आप लोगों को डी दिखेगा, जो भी ऑप्शन दिखेगा लास्ट वाला ऑप्शनों में से, जैसे ये क्वेश्चन है तो इसमें चार ऑप्शन है, तो आपको जिस भी प्रश्न का उत्तर नहीं मालूम होगा दा सिलेक्ट करेंगे। इस बात को कान खोल के सुन लीजिए। और दूसरी जो सीक्रेट ट्रिक है वो आपको बता दूं, जैसे कि मान लीजिए कुछ क्वेश्चनों में आपको, जैसे कि ये क्वेश्चन है, यहाँ पर देख लीजिए ये वाला क्वेश्चन, जैसे कुछ क्वेश्चन में आ जाता है कि भैया आ, कौन सा इसमें मतलब कि लिखा है भारत में पहले एनजीटी ने अपने निकाय की स्थापना कहाँ की है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिए जाएंगे, उसके बाद तीसरा चौथा, ठीक है। तो जैसे इस तरह दिया जाएगा कि आ और बा दोनों, तो ये इस तरह वाला सिलेक्ट करेंगे आप क्वेश्चन, जैसे कि लिखा आ और बा दोनों, पहला यानी दूसरा, ये दोनों सही हैं, इसलिए सा उत्तर सही होगा, तो आप वहाँ पर साफ सिलेक्ट करेंगे। इस तरह के प्रश्न आपको देखनेंगे, दिखेंगे ऑप्शन क्वेश्चन और उसके ऑप्शन, तो आपको यही वाला सिलेक्ट करना सा नंबर, ठीक है, यही सही उत्तर होगा। ये दूसरी ट्रिक हो गई। और तीसरी ट्रिक ये है कि आप सभी प्रश्नों का उत्तर देकर आएंगे, कोई भी क्वेश्चन का उत्तर छोड़ के मत आइएगा, नहीं तो बाद में आप लोगों को समस्या होगी। जितने भी 75 नंबर का पेपर होगा तो 75 में से 75 नंबर आपको पूरे के पूरे प्रश्नों का उत्तर देकर आना है, टिक करके आना है, ठीक है, क्योंकि इसमें कोई भी माइनस मार्किंग नहीं है, इस बात को ध्यान रखना है। तो माइनस मार्किंग नहीं है तो कोई क्वेश्चन छोड़ के मत आइएगा, बाद में मत बोलिएगा कि 10 क्वेश्चन मेरे छूट गए सर, 5 क्वेश्चन छूट गए। तो सबसे पहले आपको कर लेना यही कि सबसे पहले आपको जिन भी प्रश्नों का उत्तर मालूम है उनको टिक कर लीजिए, बाकी थोड़ा वेट करिए, अगर कहीं से जुगाड़ हो रहा तो हो रहा है, नहीं हो रहा है तो आपको बस वही ऑप्शन अपनाना जो मैंने आपको बताया, लास्ट वाला सब में सिलेक्ट करते चले जाएंगे, जिसमें उपरोक्त में से सभी, इनमें से सभी, या फिर आ बा सो दोनों, ये वाले ऑप्शन आपको सिलेक्ट कर लेना है। ये सबसे आसान तरीका है और सबसे अच्छी ट्रिक है, गारंटी आपको पूरी सफलता मिलेगी 100% के साथ, अगर आप मेरे द्वारा बताए गए दिशा निर्देश फॉलो करके जाते हैं तो। बाकी ये पीडीएफ आपको तो मिल ही जाएगी, वहाँ पे डाउनलोड कर लीजिएगा। मिलते हैं आपको एक और नई वीडियो में। जय हिंद। कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछें। जय हिंद।